जी हाँ नमस्कार दोस्तों मैं आप सबका वहीं चीर परिशित दोस्त आज एक और नए और शदी लेकर के आया हूँ दोस्तों आज एक और नया टोपिक लेकर के आया हूँ जो आपके लिए बहुत है लाप्रत सावित होने वाला है दोस्तों जी हाँ भारते संस्कृते में त तूलसी का पोधा नहीं होता उस घर में भागवान भी रहना पसंद नहीं करते हैं दोस्तों पर इसके साथ साथ हमारे धार्मिक मान्यताएं और भावनाएं तो जुड़ी हुई ही हैं तूलसी के साथ लेकिन इसके साथ साथ ये हमारे लिए बैग्यानिक रूप से भी देखे यानिके हर चीज हमारे लिए बहुत ही लाप प्रद है दोस्तों आएए आज हम जानते हैं तूलसी के पोधे के लाव लिवर संबंधी समस्या तूलसी की 10 से 12 पत्यों को गर्म पानी से दो कर रोज सुबह खाएं लिवर की समस्या में यह बहुत ही फायदे मंद है पेट दर होने पर इस लेप को ना भी और पेट की आसपास लगाने से अराम मिलता है पाचन संबंधी समस्या पाचन संबंधी समस्याओं जैसे दस्त लगना पेट में गैस बनना आधी होने पर एक ग्लास पानी में 10 से 15 तुलसी की पत्यां डालकर उबाले और काढ़ा बना ले इसमे दो का पानी में एक चमच तुलसी की पत्यों का पाउडर और एक चमच इलाइची पाउडर मिलाकर उबाले और काढ़ा बना ले दिन में दो से तीन बार यह काढ़ा पिएं स्वाध के लिए चाहें तो इसमें दूद और चीनी भी मिक्स कर सकते हैं दोस्तों इससे आपका बुखार गयब हो जाएगा खांसी जुकाम करीब सभी कफ सिरफ को बनाने में तुलसी का इस्तेमाल किया जाता है जिहां आप जितनी भी सिरफ देखते हैं सब में तुलसी पौधा मिक्स होता है तुलसी की पत्यां कफ साप करने में मदद करती हैं तुलसी की कोमल पत्यों क थोड़ी थोड़ी देर पर अधरक के साथ चबाने से खांसी जुकाम में रहत मिलती है चाई की पत्यों को उबाल कर पीने से गले की खराश दूर होती है इस पानी को आप गरारा करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों सर्दी से बचाओ जिहां बारिश या ठंड के मौसम में सर्दी से बचाओ के लिए तूलसी की लगपक दस से बारा पत्यां काफी होती है दोस्तों गुर्दे की पत्थरी तूलसी गुर्दे को मजबूत बनाती है यदि किसी की गुर्दे में पत्थरी हो तो शहद के साथ इसका इस्तिमाल करने से गुर्दे की पत्थरी गयब हो जाती है दोस्तों तनाव तूलसी की पत्यों में तनाव रोधी गुन पहे जाते हैं तनाव को खुद से दूर रखने के लिए कोई भी तूलसी के 12 पत्यों का रोज दो बार सेवन कर सकता है इससे आपका तनाव चमतकारिक रूप से गयब हो जाता है दोस्तों मुँख का संक्रमण अलसर और मुँख के अन्य संक्रमण में तुलसी की पत्यां फायदे मन साबित होती है रोजाना तुलसी की कुछ पत्यों को चबाने से मुँख का संक्रमण दूर हो जाता है तुचा रुग, दाद, खाज, खुजली और तुचा की अन्य समस्याओं में तुलसी के अर्क को प्रभावी माना जाता है दोस्तों सांसों की दुरगंद, जिहां अगर आपके मुँसे समेल आते हैं दुरगंद आते हैं तो तुलसी पत्ता उसे गयब करता है आँखों की समस्याओं की जलन में तुलसी का अर्क बहुत ही कारगर साबित होता है दोस्तों रात में रोजाना श्यामा तुलसी के अर्क को दो बुंद आँखों में डालिए और इसका चमतकार देखिए कान के दर्द में भी तुलसी का पत्ता बहुत ही कारगर सावित होता है दोस्तों तुलसी के पत्ते को सरसो के तेल में भूलने और लहसुन का रस मिलाकर कान में डालें आपके कान का दर्द गयब हो जाएगा दोस्तों इस प्रकार से तुलसी हमारी अन्य हजारों बीमारियों को दूर करता है दोस्तों हमें फीवर हो या फिर कैंसर हो तुलसी जो होता है वो विटामिन C, कल्शियम तथा फासफोरस से भरपूर होता है तुलसी का तेल विटामिन C, कल्शियम और फासफुरत सी भरपूर होता है तुलसी का तेल मक्ही मच्छरों को भी दूर रखता है दोस्तों अब कुछ साउधानिया दोस्तों इस प्रकार से हमने देखा कि तुलसी पत्ता कितना लाबकार है और कई चीजें हैं जो तुलसी पत्ता खाने से होता है बस अब हम आते हैं तुलसी पत्ता खाने में कुछ चीजों का हमें खयाल रखना चाहिए दोस्तों कि हमें इसका सेवन कैसे करना चाहिए अब ध्यान रखे कि तुलसी के पत्ते को मुह में रखें उन्हें दातों से न चबा कर सीधे ही निकल ले इसके पीछे का विज्ञान यह है कि तुलसी के पत्तों में धातों के अंश होते हैं जो चबाने पर बाहर निकल कर दातों की सुरक्षा को नुकसान पहुचाते हैं जिससे दंत और मुख रोग होने का खत्रा बढ़ जाता है दोस्तों इसलिए तुलसी पत्ते को कभी भी दातों से चबा करना खाएं सीधा निगल जाएं यह आपके लिए बहुत ही लावकारी और शधी के रूप में कारगर सावित होगी दोस्तों धन्यवाद अगली बार हम आप सबसे मिलेंगे एक और नए टॉपिक को लेकर तब तक के लिए शुक्रिया